मस्कार दोस्तों मैं रविंदर बर्मा हमारे लोग प्रिये चैनल आयुद्वेदिक खजाना में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों इस चैनल के माध्यम से हम आपको वो सारी जानकारी देते हैं जो सायब आप नहीं जानते जी हाँ कुछ ऐसे घरेलू और आयुद्वेदिक चीजे हैं जो हमेशा आपके आसपास होती हैं लेकिन किस प्रकारा आपके सरीर के लिए लाबदायक हैं यही जानकारी देता है हमारा ये चैनल आयुद्वेदिक खजाना बुड़ापे में आपकों की रोशनी बढ़ाना और चस्मे से छुटकारा पास दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि आप अपनी आपकों की रोशनी और उसकी सुन्दर्था कैसे बढ़ा सकते हैं बस आपको थोला सा घरेलू उपाय करके अपनी आपकों की हर बिमारी से प्रकारा पास अब हम आपको बताते हैं कि आपको करना जाए प्राता मुह में साथ पानी भर कर काल खुलाले और त्रिपला जल से आखों में छीते मार मार कर थोई इस प्रकार वो सुबा आख धोने से समस्ट नेत रोज निट जाते हैं तथा आखों की वज़ा से होने वाल और तो और आपकी आईग्रों भी हमेशा काले बने रहते हैं और आखों का पीलापन चलन आखों में होने वाली बीमारी तथा आखों में फ्राकिस्तिक चमक भीला जाता है साथ ही आखों को सुन्दर बनाने का और भी उपाय हम आपको बता हैं थोड़ा बादाम का तेल या जेतून का तेल में और अपनी एक उंगली से आखों की चारों और धीरे-धीरे मालिश करते रहे इससे आपकी आखों के नीचे का काला फल खतम हो जाएगा और चिकना तथा मुलायम दिखाई देगा आँखों के चारों ओर तो अच्छा पुष्ट दिखाई देगी अगर आपकी आँखों में आइब्रो कम है इससे आपके आँखे अच्छी दिखाई नहीं देती हैं तो आप R&D का तेल ले और उसे अपनी आइब्रो पर लनाएं और फिर देखिए उसी दिनों में आपके आँखों पर बाल आते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो बसंद आया हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूरे ताकि हमारी आगे आने वाली सभी वीडियो की सूचना आपको मिलती रहें हम दोस्तों आपके हैं